नमस्कार साथियों, मैं मनीष पाल आप सभी का आपके अपने चैनल Learn and Share में तहे दिल से स्वागत और अभिनंदन करता हूं। आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं अध्याय एक, सत्ता की साझेदारी। 15 मिनट में खेल खत्म, 15 मिनट में ये जो चैप्टर है पूरा का पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तो ये कौन है? ये है हमारे मोदी जी। और ये कौन है? ये है हमारे पंजाब के चन्नी जी। और यहाँ क्या हो रहा है? यहाँ पे सत्ता की साझेदारी हो रही है। क्या हो रहा है? सत्ता की साझेदारी हो रही है। और आपको एक बेहतरीन न्यूज बता देता हूं कि आप लोग हमारे Learn and Share के एप्लीकेशन को ज्वाइन करें, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। इस चैप्टर के वेरी शॉर्ट नोट्स, मात्र दो से तीन पेज में पूरा का पूरा चैप्टर खत्म हो जाएगा, ऐसे नोट्स मिलने वाले हैं आपको। तो अभी के अभी, अभी के अभी क्या है, आप एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए, अभी के अभी टेलीग्राम को डाउनलोड कर लीजिए और शुरू करते हैं सत्ता की साझेदारी। सबसे पहले जानते हैं कि एथनिक या जातीय का मतलब क्या होता है। एथनिक या जातीय का मतलब है ये साझी संस्कृति पर आधारित सामाजिक विभाजन है। सिर्फ और सिर्फ आपको ये बात ध्यान रखनी है, क्या है? सामाजिक विभाजन है, समाज का बंटवारा है। किस किस आधार पर हो सकता है? जाति के आधार पर, धर्म के आधार पर, रंग के आधार पर, लिंग, भाषा, अनेकों आधार पर जहां सामाजिक विभाजन नजर आ जाए वो क्या है? एथनिक या जातीय कहलाता है। ओके, अब हमारी किताब में दो देशों की कहानी दे रखी है। सबसे पहले हम जानेंगे बेल्जियम की कहानी। बेल्जियम में दो मुख्य वर्ग या दो मुख्य वर्ग समूह कौन से है? बेल्जियम की जो कैपिटल है, जो राजधानी है, वो ब्रुसेल्स है। ये बात आप ध्यान रखिएगा, ये दिमाग में बिठा लीजिएगा कि वहां की राजधानी क्या है, ब्रुसेल्स है। और वहां पे दो मुख्य वर्ग कौन से हैं? एक है डच और दूसरा है फ्रेंच। एक डच बोलने वाले लोग हैं, दूसरे फ्रेंच बोलने वाले लोग हैं। ये कहां रहते हैं? फ्लेमी क्षेत्र में। फ्लेमी क्षेत्र कौन सा क्षेत्र है? जो नॉर्थ वाला है, बेल्जियम का नॉर्थ वाला क्षेत्र, ये ऊपर वाला इलाका, ये ऊपर वाला जो इलाका है ये क्या है? फ्लेमी क्षेत्र है। और साउथ वाला जो इलाका है वो कौन सा है? वेलोनिया क्षेत्र है। ये 59% है टोटल वहां की जो पॉपुलेशन है बेल्जियम की, वो कितनी है? एक करोड़ है। उसका 59% ये है, 40% ये। बहुसंख्यक ये है, अल्पसंख्यक। बहुसंख्यक अल्पसंख्यक का मतलब है, बहु मतलब बहुत ज्यादा संख्या, जिनकी बहुत ज्यादा संख्या हो वो बहुसंख्यक कहलाते हैं। अल्पसंख्यक जिनकी संख्या बहुत कम हो वो अल्पसंख्यक कहलाते हैं। तो इनकी तुलना में इनकी संख्या कम है और इनकी तुलना में इनकी संख्या ज्यादा है, तो ये बहुसंख्यक हुए और ये अल्पसंख्यक हुए। एक प्रतिशत जर्मन बोलने वाले लोग भी है, तो पर जो मेन मुकाबला है यहाँ पे डच और फ्रेंच बोलने वालों के बीच में है, और एक प्रतिशत जर्मन वाले उतना बड़ा इफेक्ट नहीं डालते। ये यहाँ पर आपको एक व्हाइट बॉक्स में सी एक जगह नजर आ रही होगी, ये ब्रुसेल्स है, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ की जो नजारा आपको नजर आ रहा है वो अलग है और ब्रुसेल्स का बिल्कुल अलग है। ब्रुसेल्स में फ्रेंच 80% है, ये बहुसंख्यक है, और डच 20% है, ये क्या है? अल्पसंख्यक है। मतलब पूरे देश में, पूरे बेल्जियम में कौन बहुसंख्यक है? डच बहुसंख्यक है। पूरे देश में अल्पसंख्यक कौन है? फ्रेंच अल्पसंख्यक है। पर ब्रुसेल्स जहां से देश चलता है, राजधानी का मतलब क्या होता है? राज करना होता है। जहां से देश चलता है वहां पे कौन ज्यादा है? फ्रेंच ज्यादा है। आपसे अगर पूछ लिया जाए कौन ज्यादा पावरफुल है, कौन ज्यादा ताकतफुल ताकत है वर है, तो आप एक ही बात कहिएगा कि फ्रेंच ज्यादा ताकतवर है। आते हैं दूसरे देश के बारे में जानते हैं, श्रीलंका। श्रीलंका की राजधानी श्री जयवर्धनेपुरा कोट्टी है और हमारा एशिया का देश है।
यहाँ पे दो समूह कौन कौन से, एक सिनाला है एक तमिल है। सिनाला कितने हैं? चौहत्तर प्रतिशत है और तमिल कितने हैं? अट्ठारह प्रतिशत है। कौन बहुसंख्यक है? ये बहुसंख्यक है क्योंकि इनकी संख्या ज्यादा है। ये अल्पसंख्यक है क्योंकि इनकी संख्या कम है। ये बहुसंख्यक है और ये कौन से धर्म को मानते हैं? बौद्ध धर्म को मानते हैं, भगवान बुद्ध को मानते हैं। इनमें अब देखो, इनमें भी दो लोगों को देखना है, दो ग्रुप है इसमें भी। एक है श्रीलंकन तमिल जो तेरह प्रतिशत है, एक है भारतीय तमिल जो पांच प्रतिशत है। भारतीय तमिल वो है जो अंग्रेजों के समय यहां से तमिल के साइड से क्या है श्रीलंका भेजे गए थे। ये इसमें हिंदू और मुस्लिम दोनों है और मैंने पहले ही बोल दिया ये लोग कौन है, अल्पसंख्यक है। यहाँ पे सात परसेंट ईसाई धर्म व दोनों भाषाओं के लोग हैं जो दोनों भाषा बोलते हैं और ईसाई धर्म को मानते हैं। पर यहाँ पे मेन मुकाबला किसके बीच में? सिन्हाला और तमिल समुदाय के बीच में। तो ये क्या है, समस्या है। अब इनके समाधान के बारे में जानते हो। समाधान सबसे पहले हमारे पड़ोसी देश श्रीलंका के बारे में ही जानेंगे। आइए श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद। बहुसंख्यकवाद का मतलब क्या होता है कि बहुसंख्यक का मतलब क्या होता है, जिनकी संख्या ज्यादा हो। अगर वो देश पे राज करने लग जाए तो वो क्या कहलाएगा, बहुसंख्यकवाद कहलाएगा। तो आइए 1948 में देश स्वतंत्र हुआ। कब हुआ? 4 फरवरी 1948 को श्रीलंका आजाद हो जाता है। आजाद हो जाने के बाद सरकार बनाई गई, हमारे देश में भी बनी थी, भैया नेहरू जी पहले प्रधानमंत्री बने, तो आजाद भारत की भी सरकार बनी, उसी प्रकार से आजाद श्रीलंका की भी सरकार बनी। सरकार बनी किस आधार पर? बहुसंख्यकवाद के आधार पर। किस आधार पर? बहुसंख्यकवाद के आधार पर। जिनकी संख्या ज्यादा होगी वही सरकार बनाएंगे। तो बोलो किसकी संख्या ज्यादा है? सिन्हाला की संख्या ज्यादा है। तो सरकार किसने बनाई? सिन्हली समुदाय ने अपनी सरकार बनाई। और जो सरकार बनाते हैं वो क्या है, मैदान में जाकर के बैट बॉल तो खेलने नहीं जाएंगे, संसद में जाएंगे। तो कहां गए? संसद में गए। और संसद जाने के बाद क्या है, संसद में ढोल तो लेकर के जाएंगे नहीं, बजा लेंगे नहीं, क्या करना है, कानून बनाना है। क्या बनाना है? कानून बनाना है। और किसी भी देश की संसद का काम क्या होता है? कानून बनाना होता है। वो कानून बनाती है। हमारे देश की संसद भी कानून बनाती है, जिसमें लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति साहब आते हैं। ये कानून बनाएंगे और अब इसी कानून के बारे में जानते हैं। 1956 का विधेयक और कानून, विधेयक कानून एक ही बात होती है। तो आइए 1956 के विधेयक के बारे में जानें। इसमें तीन मुख्य प्रावधान थे। सबसे पहला, सिन्हली को राजभाषा। सिन्हली को राजभाषा का मतलब था कि जो भी सारे सरकारी कामकाज होंगे, जो भी पूरे देश में काम होंगे, काज होंगे, वो सारे के सारे सिन्हाला भाषा में होंगे, मतलब तमिल में कोई भी काम नहीं होगा। बौद्ध धर्म को संरक्षण और बढ़ावा, बौद्ध धर्म को ज्यादा प्रचार प्रसारित किया जाएगा, ज्यादा बढ़ाया जाएगा। क्यों? क्योंकि सिन्हाला वाले लोग बौद्ध धर्म को मानते हैं। सिन्हाला को प्राथमिकता, सिन्हाला को प्राथमिकता किस चीज में? भैया अगर यूनिवर्सिटी में बच्चों को पढ़ाना है तो सिन्हाला को पहले पढ़ाओ, अगर किसी को जॉब देनी है तो सिन्हाला को जॉब दो। यहां पर भेदभाव किसके साथ हुआ है? तमिल समुदाय के साथ भेदभाव हुआ है। विधेयक के प्रभाव क्या क्या हुए? तमिलों की सरकार से नाराजगी, ऑफकोर्स ही बात है, नाराज तो होंगे, उनके लिए कुछ भी नहीं करा उन्होंने। तमिल भाषा और संस्कृति को लेकर सरकार असंवेदनशील, असंवेदनशील का मतलब है सरकार का बिल्कुल भी ध्यान नहीं है तमिल भाषा को और उनके लोगों के प्रति। राजनीतिक अधिकारों से वंचित, उन्हें किसी भी प्रकार का कोई भी राजनीतिक अधिकार नहीं दिया गया, न उन्हें संसद में जाने की इजाजत दी गई। और साफ रूप से हमें देखने को मिल रहा है भेदभाव हो रहा है। तो जरूरत किसकी? अच्छे कानून व्यवस्था की जरूरत है। अब विधेयक के परिणाम क्या हुए, क्या क्या रिजल्ट्स आए?
दोनों समुदाय में संबंध बिगड़ गए, दोनों की अब जो रिलेशन है वो खराब हो चुके हैं। राजनीतिक पार्टियां बनाई, किसने बनाई राजनीतिक पार्टियां? तमिल समुदाय के जो लोग हैं उन्होंने राजनीतिक पार्टियां बनाई, क्योंकि लड़ने के लिए हमें संगठित होना जरूरी है और संगठित होने के लिए क्या है, राजनीतिक पार्टियां बनाई गई। तमिल की तीन मांग है। पहला, राजभाषा बनाने की, किसको? तमिल को भी राजभाषा बना दो, जिससे क्या हो, सिन्हाला में भी काम हो, तमिल में भी काम हो, और एक इंग्लिश रखो जो पूरे देश में चलती रहे। दूसरा, क्षेत्रीय स्वतंत्रता, भैया जिस एरिया में जहां पर तमिल ज्यादा है उस एरिया में क्या हो, उनको स्वतंत्रता मिले, उस एरिया में उनको स्वतंत्रता मिले। यहां पर जो दर्शाना चाहता है वो संघीय शासन को दर्शाना चाहता है कि संघीय शासन होना चाहिए। तो शिक्षा और रोजगार में समान अवसर, और एजुकेशन में और रोजगार में भी तमिल के जो बच्चे हैं उनको भी बराबर का अवसर मिले, उनको भी बराबर की अपॉर्चुनिटीज मिलनी चाहिए। अब क्या हुआ, सरकार ने कुछ भी नहीं सुना, तमिल के लोग बिल्कुल चिल्लाते रहे चिल्लाते रहे, सरकार कान बंद करके बैठी है। तो फिर क्या हुआ, गृह युद्ध हुआ। गृह युद्ध का मतलब क्या होता है, जब देश के अंदर ही दो समुदाय लड़ने लग जाए, जब देश के अंदर ही दो समुदाय बिल्कुल डिशुम डिशुम करने लग जाए, तो उसे क्या कहते हैं, गृह युद्ध कहते हैं। मतलब युद्ध जैसी स्थिति घर के अंदर, देश के अंदर बन जाती है, उसे गृह युद्ध कहते हैं। तो अब यहाँ पे गृह युद्ध किस किस के बीच में हुआ, सिन्हाला और तमिल के बीच में। हजारों लोग मारे गए, काफी लोग शरणार्थी बन गए। शरणार्थी मतलब दूसरे देशों में जाकर के रहने लगे, शरण ले ली, काफी लोग भारत भी आ गए थे। और 2009 में गृह युद्ध का अंत हो जाता है, जैसे कि लोगों का पलायन हो रहा है एक जगह से दूसरे जगह जा रहे हैं। ये श्रीलंका की स्टोरी खत्म। अब जानते हैं बेल्जियम की समझदारी। संविधान में चार बार संशोधन करा, 1970 से लेकर के उन्नीस सौ तिरानवे तक चार बार संविधान में संशोधन करा और संविधान में संशोधन करके चार सरकारें इन्होंने बनाई है। सबसे पहले बनाई केंद्र सरकार। केंद्र सरकार जो पूरे देश को चलाएगी, उसमें जितने भी मंत्री बनेंगे उनमें संख्या बराबर होगी, डच की भी और फ्रेंच की भी। किसी विशेष कानून पर दोनों भाषा समूह के सांसदों का बहुमत उनके पक्ष में हो, सांसद जो कि संसद में जाकर के बैठते हैं उन्हें हम सांसद कहते हैं। और अगर कोई भी कानून बनाएगा तो उसमें डच के भी बराबर लोगों की क्या हो, हाँ हो, और फ्रेंच के लोगों की भी बराबर में हाँ हो। तो ये तो केंद्र सरकार के नियम थे। उसके बाद जानते हैं राज्य सरकार। राज्य सरकार किस लिए होती है, जो कि अपने राज्यों के लिए काम करे। तो अब क्या है, कुछ शक्तियां केंद्र के लेकर के राज्यों को दे दी गई, और राज्य सरकारें क्या है, केंद्र सरकार के अधीन नहीं होगी। अधीन का मतलब है उनके अंडर में काम नहीं करेगी, वो आजाद है, वो अपने हिसाब से काम करेगी, ये अपने हिसाब से काम करेगी। और जब इस हिसाब से काम करते हैं हम क्या कहते हैं, संघवाद कहते हैं। फिर आते हैं राजधानी सरकार। एक राजधानी के लिए, राजधानी कहां पर ब्रुसेल्स है, तो ब्रुसेल्स में एक सरकार बनेगी, वहां पर भी क्या होगा, समान प्रतिनिधित्व होगा, बराबर होंगे फ्रेंच भी और डच भी, दोनों बराबर होंगे। फिर एक है सामुदायिक सरकार, अपनी भाषा, संस्कृति और शिक्षा पर फैसले लेने का अधिकार है और उसे समुदाय के लोग ही चुनेंगे। मतलब डच भाषा को बचाने के लिए एक सरकार बनाई जाएगी सामुदायिक, एक फ्रेंच और एक जर्मन, इस प्रकार की सरकारें बनाई जाएगी और उन्हें कौन चुनेगा, उसी समुदाय के लोग ही उन्हें चुनेंगे। अब देखो, अब बात आती है कि जरूरी क्यों है सत्ता की साझेदारी, जरूरी क्यों है। सामाजिक समूह के टकराव नहीं होते। देखो बेल्जियम में हुआ, किसी भी प्रकार का कोई भी टकराव नहीं हुआ, पर श्रीलंका में हुआ। राजनीतिक स्थायित्व, अब आराम से, आराम से जो ये सरकार है कहाँ की, बेल्जियम की, आराम से काम कर सकती है। यहाँ पर आप बिल्कुल क्या है, स्थायी है सब कुछ, किसी भी प्रकार का कोई हिंसा, कोई दंगा नहीं होगा। लोकतंत्र की आत्मा है सत्ता की साझेदारी ही तो लोकतंत्र की आत्मा है कि सभी लोगों को और सभी वर्गों को क्या मिले, बराबर के अधिकार मिले और सभी को सरकार में भागीदारी मिले।
वैध सरकार सभी समूह शासन व्यवस्था से जुड़ती है। वैध सरकार मतलब लीगल सरकार, जो अच्छी सरकार है वो देश में जितने भी समूह है, जितने भी समुदाय है, उन सबको साथ लेकर के चलती है, उन्हें सरकार से जोड़ती है। यही एक अच्छी सरकार वैध सरकार कहलाती है। आइए अब जानते हैं सत्ता की साझेदारी के रूप। भैया सत्ता की साझेदारी करना बहुत जरूरी है, पर कैसे करें, किन किन रूप में कर सकते हैं, तो आइए उनके रूप जानते हैं। सबसे पहले शासन के विभिन्न अंग, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। विधायिका वो होती है जो कानून बनाती है, जैसे कि संसद। कार्यपालिका जो उसे कार्यरूप करती है, जैसे कि राष्ट्रपति, आईएएस अधिकारी, और न्यायपालिका जैसे कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और जितनी भी अदालतें उन सबको मिलाकर के न्यायपालिका। इन तीनों के बीच में जब शक्तियों का विभाजन कर दिया जाता है तो शासन के विभिन्न अंग कहते हैं। इसे क्षैतिज वितरण कहते हैं। क्षैतिज वितरण का मतलब क्या है, ये तीनों एक ही लेवल पर होंगे। हमारे देश का संसद एक है, राष्ट्रपति साहब पूरे देश के लिए एक है और सुप्रीम कोर्ट पूरे देश के लिए एक है। नियंत्रण और संतुलन की व्यवस्था है। देखो जो भी काम संसद करेगी उसे राष्ट्रपति चेक करता है और राष्ट्रपति के काम को न्यायपालिका चेक करती है और फिर वापस इनके काम को संसद चेक करता है। फिर दूसरा है सरकार के विभिन्न स्तर। सरकार के जो विभिन्न स्तर होते हैं कौन कौन से, केंद्र सरकार। केंद्र सरकार जो पूरे देश के लिए होती है, पूरे देश के लिए जो कानून बनाएगी उसे हम क्या कहते हैं, केंद्र सरकार कहते हैं। प्रांतीय, राज्य, क्षेत्रीय सरकार है जो राज्यों के लिए कानून बनाएगी, जैसे कि राजस्थान में एक सरकार है और पूरे देश के लिए मोदी जी की सरकार है। पंजाब में एक सरकार है, फिर पूरे देश के लिए मोदी जी की सरकार है। इसे ऊर्ध्वाधर वितरण कहते हैं। ऊर्ध्वाधर वितरण मतलब सबसे टॉप पर एक सरकार, फिर उसके बाद एक सरकार और एक अब हमारे कौन सी स्थानीय सरकार है, इसको हम क्या कहते हैं, संघवाद कहते हैं। उसके बाद है सामाजिक समूह। विभिन्न सामाजिक समूह मसलन भाषा और धार्मिक समूह के बीच। अब सत्ता की जो साझेदारी है धार्मिक समूह के बीच में, भाषाओं के बीच में, इनके बीच में भी हो सकती है। जैसे कि डच और फ्रेंच के लोगों ने करी कि भाई बराबर का सारी जगह प्रतिनिधित्व कर दिया, तो यह होता है सामाजिक समूह के बीच में। आखिरी है दबाव समूह और आंदोलन। जब यही सामाजिक समूह सरकार पर अपनी मांगों को लेकर के दबाव बनाते हैं तो ये दबाव समूह कहलाते हैं और आंदोलन के द्वारा क्या करते हैं, ये मांग रखते हैं। दबाव समूह और आंदोलनों द्वारा शासन को प्रभावित और नियंत्रित करते हैं। तो दबाव समूह और आंदोलन के द्वारा क्या है, सरकार को नियंत्रित करते हैं कि देखो आप हमारी बात सुनो, हमारी मांगे पूरी करो, हमारा सरकार क्या करे, ध्यान रखे। और उदाहरण के तौर पर आप देख सकते हैं व्यापारी, उद्योगपति, किसान, औद्योगिक मजदूर संगठन, इस प्रकार के सभी क्या है, ये दबाव समूह है। और यहाँ पे एक आंदोलन की इमेज मैंने आपको दिखाई है। इसी के साथ जो आज का ये हमारा पंद्रह मिनट का लेक्चर है वो कंप्लीट होता है। बताइएगा आपको कैसा लगा और आप शॉर्ट नोट्स बिल्कुल भी मत भूलिएगा, आप डाउनलोड कर लीजिएगा। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही वीडियो में। Thank you so much.